तो दोस्तों आखिरकार वर्ल्ड कप का फाइनल मुकाबला आज खेला जाएगा साउथ अफ्रीका वर्सेस इंडिया के बीच, जिसका हम लोग कई दिनों से इंतजार कर रहे थे। और दोनों टीम्स दोस्तों अभी तक इस वर्ल्ड कप में एक भी मुकाबला नहीं हारी है। और साउथ अफ्रीका के लिए दोस्तों बहुत बड़ी बात है क्योंकि पहली बार दोस्तों क्वालिफाई किए हैं वर्ल्ड कप में फाइनल के लिए। तो इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि दोस्तों कि कौन से साउथ अफ्रीका की तरफ से ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि इंडिया के खिलाफ अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं और क्या इंडिया की तरफ से विराट कोहली इस मुकाबले में भी फ्लॉप होने वाले हैं या फिर अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे, वो भी जानेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हमें बैट्समैन को बनाना है या फिर बॉलर्स को, क्योंकि यहीं पर आपको बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो रही होगी। तो गौर कीजिएगा दोस्तों, ये जो मुकाबला है 29 तारीख को, मतलब आज ही 8 बजे खेला जाएगा रात में। और ग्राउंड की बात करें तो केंसिंगटन ओवल बारबाडोस में दोस्तों ये मुकाबला होगा। और इस ग्राउंड पर दोस्तों जो रिसेंट के मुकाबले हुए हैं बैट्समैन और बॉलर्स दोनों को मदद मिली है। तो डायरेक्ट बात कर लेते हैं इस ग्राउंड की पिच रिपोर्ट के ऊपर। तो अभी तक दोस्तों इस ग्राउंड पर 30 मुकाबले हुए हैं। टी ट्वेंटी के पहले बैटिंग करने वाली टीम 19 बार जीती है और चेस करने वाली टीम 11 बार। तो दोस्तों वर्ल्ड कप का बड़ा मुकाबला है, तो यहाँ पर रिसेंट में तो इंडिया टीम ज्यादातर मैचेस पहले बैटिंग करते हुए ही जीती है, लेकिन जो भी टीम टॉस जीतेगी ज्यादा चांसेस है कि पहले बॉलिंग ही कराएगी। एवरेज स्कोर दोस्तों यहाँ पर आपको 160 के आसपास देखने को मिलेगा। हाईएस्ट स्कोर वेस्ट इंडीज ने 224 रन बनाई है। लोएस्ट स्कोर यहाँ पर 80 रन का है, जो कि अफगानिस्तान ऑल आउट हो गई थी। स्कोरिंग पैटर्न 150 के नीचे 11 बार स्कोर बना है, 150 और 70 के बीच में 8 बार, 170 और 190 के बीच में 7 बार और 190 के ऊपर यहाँ पर 4 बार स्कोर गया है दोस्तों। तो ये हो गई यहाँ पर हमारी ओवरऑल पिच रिपोर्ट। और इस ग्राउंड पर दोस्तों थोड़ी बहुत बारिश की भी संभावना है, जो कि मैं आपको आगे अपडेट करूंगा Telegram पर। तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप लोग जुड़ जाइए। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं जो रिसेंट के 3 मुकाबले इस ग्राउंड पर खेले गए हैं इसके स्टैट्स के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर जो पिछला मुकाबला हुआ उसमें यूनाइटेड स्टेट्स 115 रन पर ऑल आउट हो गई और इंग्लैंड बहुत आसानी से टारगेट चेज कर लिया और 10 विकेट से जीता, जिसमें फास्ट बॉलर को 7 विकेट और स्पिनर्स को 3 विकेट मिली। और उससे पहले फिर से यूनाइटेड स्टेट्स 128 रन पर ऑल आउट हो गया और वेस्ट इंडीज आसानी से टारगेट चेज कर ली और 9 विकेट से जीती, जिसमें फास्ट बॉलर को 5 विकेट और स्पिनर्स को 5 विकेट मिली। और उससे पहले इंडिया यहाँ पर 47 रन से जीती है, जिसमें फास्ट बॉलर को 10 विकेट मिली और स्पिनर्स को 7 विकेट। तो देख सकते हैं तीनों मुकाबले में फास्ट बॉलर के साथ साथ स्पिनर्स को तो मदद मिल ही रही है। साथ में दोस्तों इस वर्ल्ड कप में तो आपको पता ही है कि बॉलर्स का बोलबाला रहा ही है।
और इन तीनों मुकाबले मिलाकर दोस्तों फास्ट बॉलर को चौबीस बाईस विकेट मिली है और स्पिनर्स को दोस्तों पंद्रह विकेट। तो कहीं ना कहीं इस ग्राउंड पर स्पिनर्स को भी मदद मिलती है, तो आपको दोनों टीम्स में बेहतरीन स्पिनर्स देखने को मिलेंगे। और रिसेंट के तीन मुकाबले में फर्स्ट इनिंग में फास्ट बॉलर को 16 विकेट मिली है और स्पिनर्स को 10 विकेट, और सेकेंड इनिंग में फास्ट बॉलर को 6 विकेट और स्पिनर्स को 5 विकेट। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सोच समझ कर टीम बनानी है और इस वीडियो में हम लोग स्पेशल ग्रैंड लीग के टीम्स के ऊपर भी फोकस करेंगे। अब हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात करें दोस्तों तो दोनों टीम्स के बीच अभी तक टी ट्वेंटी इतिहास में 25 मुकाबले हुए हैं, जिसमें से साउथ अफ्रीका 11 बार बाजी मारी है और इंडिया 14 बार। तो इंडिया का पकड़ा थोड़ा सा भारी है, लेकिन रिसेंट फॉर्म साउथ अफ्रीका का भी बहुत अच्छा है, एक भी मुकाबला नहीं हारे हैं वर्ल्ड कप में। और इंडिया भी दोस्तों अभी तक वर्ल्ड कप में एक मुकाबला नहीं हारे हैं, केवल इनका एक मुकाबला दोस्तों नो रिजल्ट रहा था। अब इसके बाद डायरेक्ट बात कर लेते हैं कि क्या रहेगी इस मुकाबले में साउथ अफ्रीका की प्लेइंग इलेवन। तो दोस्तों आपको इधर से क्विंटन डिकॉक और रीजा हेंड्रिक्स ओपनिंग करते दिखेंगे, फिर तीसरे नंबर पर कप्तान एडन मार्करम आएंगे, फिर मिडिल ऑर्डर से ट्रिस्टन स्टब्स और हेनरिच क्लासेन, फिर लो ऑर्डर से डेविड मिलर। और डेविड मिलर इस मुकाबले में ट्रम्प प्लेयर रहेंगे क्योंकि इनका जो हेड टू हेड में रिकॉर्ड है बहुत ही अच्छा है। फिर मार्को जेनसन, उसके बाद महाराजा, फिर कगिसो रबाडा, अनरिक नोर्जे और तबरेज शम्सी। तो दोस्तों पावर प्ले में आपको मार्को जेनसन तीन ओवर तक कंफर्म में बॉलिंग कराते दिखेंगे और रबाडा दो ओवर, और आखिरी ओवर में अनरिक नोर्जे और रबाडा आपको बॉलिंग कराएंगे। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर साउथ अफ्रीका की प्लेइंग इलेवन। अब इन सारे प्लेयर्स और हेड टू हेड रिकॉर्ड्स के रिसेंट फॉर्म डिस्कस करने से पहले मैं आप सभी को ये बोल दूं कि जो लोग भी अभी तक हमारे Telegram चैनल पर ज्वाइन नहीं किए हैं दोस्तों, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप लोग फटाफट से क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको टॉस के बाद बिल्कुल फ्री में टीम्स मिलेगी। और टीम्स ही नहीं दोस्तों, यहाँ पर आपको playing eleven, batting order, toss report, pitch report, सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी बिल्कुल फ्री में। तो बहुत सारे लोग जुड़ चुके हैं, तो आप भी मौका का फायदा उठाइए और चैनल को जरूर कर लीजिएगा सब्सक्राइब। अगर आप लोग भाई हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा ताकि आगे के सारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मिले। अब इसके बाद डायरेक्ट बात कर लेते हैं यहाँ पर साउथ अफ्रीका के सारे प्लेइंग इलेवन के रिसेंट फॉर्म के ऊपर। तो क्विंटन डिकॉक का आईपीएल में तो रिकॉर्ड कुछ खास नहीं था, लेकिन इस वर्ल्ड कप में देखा जाए तो शुरू से ही 18-19 रन की पारी खेले हैं। स्टार्ट इनको मिल जाता है लेकिन पारी को लंबी नहीं करने पाते हैं और एक मुकाबले में चौहत्तर रन की पारी खेले और पिछले मुकाबले में फ्लॉप हो गए पांच पांच रन। तो कहीं ना कहीं क्विंटन डिकॉक अपने फॉर्म से जूझ रहे हैं, लेकिन बड़े खिलाड़ी हैं और पहली बार साउथ अफ्रीका फाइनल के लिए क्वालिफाई की है, तो इनके प्लेयर्स दोस्तों बहुत ही जोर लगा देंगे जीतने के लिए। तो क्विंटन डिकॉक तो इंपॉर्टेंट रहेंगे ही क्योंकि इनका head to head record India के खिलाफ बहुत अच्छा है, जो कि अभी हम लोग आगे जानेंगे।
रिजा हेनरिक्स पूरे वर्ल्ड कप में फ्लॉप रहे हैं और पिछले मुकाबले में उनतीस रन की पारी खेले थे और बीच में तिरालीस रन की। तो दोस्तों ज्यादातर मैचेस में फ्लॉप रहे हैं तो इन पर आपको फोकस नहीं करना है, लेकिन ये वीडियो स्पेशल ग्रैंड लीग की रहने वाली है। तो ग्रैंड लीग की पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो क्विंटन डिकॉक उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे क्योंकि बहुत ज्यादा लोगों ने इनको लिया है, लेकिन आपको रीजा हेंड्रिक्स पर फोकस करना है और रीजा हेंड्रिक्स इस मुकाबले में मेगा ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि रिसेंट में इनका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहा था वर्ल्ड कप से पहले और पिछले मुकाबले में उनतीस रन की पारी खेले हैं दोस्तों, थोड़े बहुत फॉर्म में दिखे थे अफगानिस्तान के खिलाफ, तो इस मुकाबले में इंपॉर्टेंट रहेंगे केवल मेगा ग्रैंड लीग के लिए। एडन मार्करम की बात करें तो दोस्तों वर्ल्ड कप इनका अभी तक अच्छा ही गया है, छियालीस रन, अठारह रन एक विकेट और पिछले मुकाबले में तेईस रन की पारी खेले हैं। तो दोस्तों इनको आप लोग अपनी टीम में रख सकते हैं, लेकिन स्मॉल लीग में कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए उतने बेस्ट नहीं रहेंगे, लेकिन ग्रैंड लीग में आप लोग इनको कर सकते हैं क्योंकि जरूरत पड़ने पर स्पिन बॉलिंग भी कराते हैं। क्लासन की बात करें तो विकेट कीपर सेक्शन से हैं और इनका भी वर्ल्ड कप उतना कुछ खास गया नहीं है। पिछले मुकाबले में दोस्तों बाईस रन की पारी खेले थे जब बैटिंग किए थे और उससे पहले छत्तीस रन, फिर तीन रन, छियालीस रन, नौ रन और चार रन और फिर उन्नीस रन। और वर्ल्ड कप से पहले आईपीएल में इनका परफॉर्मेंस अच्छा था। तो दोस्तों अगर साउथ अफ्रीका की टीम टॉस हारती है तब आपको यहाँ पर क्लासन को अपनी टीम में रखना है, मतलब कि दोस्तों अगर साउथ अफ्रीका पहले बैटिंग करती है तब। और वहीं यहाँ पर ट्रिस्टन स्टब्स की बात करें तो ट्रिस्टन स्टब्स दोस्तों इस वर्ल्ड कप में इतना अच्छा परफॉर्मेंस इन नहीं किए हैं और रिसेंट में उनतीस run, बीस run not out, सत्ताईस रन not out और इनका परफॉर्मेंस ना करने का कारण सिंपल है कि ज़्यादातर दोस्तों इनको उतना मौका नहीं मिला है क्योंकि बैटिंग ऑर्डर इनका थोड़ा सा नीचे है और मिडल ऑर्डर में दोस्तों इनका बैटिंग ऑर्डर कंफर्म भी नहीं रहता है, कोई भी प्लेयर कभी भी ऊपर आ सकता है। तो क्लासन और ट्रिस्टन स्टब्स दोनों में से एक इंपॉर्टेंट रहेंगे अगर साउथ अफ्रीका दोस्तों पहले बैटिंग करती है, क्योंकि आपको पता है कि अगर साउथ अफ्रीका पहले बैटिंग करेगी तो कोशिश करेगी दोस्तों दो सौ के ऊपर टारगेट करने के लिए, तब हो सके इनका टॉप ऑर्डर जल्दी आउट हो जाए तो मिडल ऑर्डर को जल्दी मौका मिल सकता है। अब डेविड मिलर की बात करें तो डेविड मिलर इस मुकाबले में ड्रम प्लेयर रहने वाले हैं हमारे लिए। ऊपर से रिजा हेंड्रिक्स तो मैंने बता ही दिया, नीचे से डेविड मिलर क्योंकि इनका भी एवरेज बहुत अच्छा है इंडिया के खिलाफ और इस वर्ल्ड कप में पिछले मुकाबले में मात्र चार रन की पारी खेले थे और रिसेंट में उनसठ रन और उनतीस रन केवल दो ही मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस किए हैं। लेकिन हेड टू हेड के कारण आप लोग इनको अपनी टीम में जरूर रखिएगा क्योंकि नॉकआउट मुकाबले में ज्यादातर साउथ अफ्रीका का रिकॉर्ड रहा है कि टॉप ऑर्डर पूरी तरीके से फ्लॉप हो जाती है और आखिर में डेविड मिलर के ऊपर ही दारोमदार आ जाता है, तो उसके हिसाब से इंपॉर्टेंट रहेंगे। मार्को जेनसन की बात करें तो आपको पता है कि पावर प्ले में विकेट लेते हैं और विराट कोहली उतने अच्छे फॉर्म में नहीं है, तो जहां तक मुझे लग रहा है कि इस मुकाबले में मार्को जेनसन को पावर प्ले में विकेट मिलने वाली है, या फिर विराट कोहली को या फिर रोहित शर्मा।
दोनों में से एक दोस्तों विकेट लेंगे और जहां तक मुझे लग रहा है कि इस मुकाबले में विराट कोहली परफॉर्मेंस कर सकते हैं। रोहित शर्मा जल्दी आउट होंगे और मार्को जैनसन को पिछले मुकाबले में तीन विकेट मिली, उससे पहले इक्कीस रन एक विकेट। केशव महाराज का इस वर्ल्ड कप उतना कुछ खास गया नहीं है, पिछले मुकाबले में विकेट लेस रहे हैं और रिसेंट में एक एक विकेट ही मिला है। शुरुआती में दोस्तों तीन विकेट और दो विकेट मिली थी। कगिसो रबाडा की बात करें तो बहुत अच्छे फॉर्म में है, पिछले मुकाबले में दो विकेट और उससे पहले तीन विकेट और एक विकेट लिए हैं। अनरिक नॉर्टजे दोस्तों पिछले मुकाबले में दो विकेट, उससे पहले दोस्तों इनको विकेट ही मिली है। और जो यहाँ पर मैं बता दूं कि अगर साउथ अफ्रीका पहले बॉलिंग कराती है तब दोस्तों आपको यहाँ पर दोनों बॉलर्स में एक बॉलर को अपनी टीम में रखना ही है, या तो आप लोग कगिसो रबाडा को रखिए या फिर दोस्तों अनरिक नॉर्टजे को। और तबरेज शम्सी की बात करें तो जैसे मैंने टॉप ऑर्डर से बताया रीजा हेंड्रिक्स के बारे में, फिर नीचे से डेविड मिलर, उसी तरह मैं तबरेज शम्सी के बारे में बता रहा हूं क्योंकि इस वर्ल्ड कप में शम्सी मात्र चार ही मुकाबले खेले हैं और चार मुकाबले में दोस्तों इनको ग्यारह विकेट मिली है, लेकिन फिर भी इनको मात्र चालीस परसेंट लोग लिए हैं, तो इन पर आपको बहुत ज्यादा फोकस करना है टीम बनाते समय। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर साउथ अफ्रीका के प्लेइंग इलेवन के रिसेंट फॉर्म और जो प्लेयर बेंच पर बैठे हैं उनका भी रिकॉर्ड यहाँ पर मैंने लिख रखा है, आप लोग देख सकते हैं। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड के ऊपर। तो हेड टू हेड रिकॉर्ड अगर देखिएगा तो क्विंटन डिकॉक का चौवालीस का एवरेज है, मैंने आपको बताया था। रीजा हेंड्रिक्स का चौबीस का एवरेज है और मार्करम का तैंतीस का है, क्लासन का सत्ताईस का है। तो टॉप ऑर्डर में सबसे ज्यादा बेस्ट दोस्तों यहाँ पर जो एवरेज है वो क्विंटन डिकॉक का है और फिर मार्करम का है। तो मार्करम के बारे में मैंने आपको बताया था कि ये थोड़े इंपॉर्टेंट रहेंगे। फिर लो ऑर्डर से डेविड मिलर की बात करें तो ये दोस्तों इंपॉर्टेंट रहेंगे खास करके मेगा ग्रैंड लीग के लिए। तिरालीस का एवरेज है, फिर भी बहुत ही कम लोग इनको लिए हैं। बॉलिंग से दोस्तों कोई भी साउथ अफ्रीका के बॉलर्स का उतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं है इंडिया के खिलाफ, तो आप लोग यहाँ पर तबरेज शम्सी का भी देख सकते हैं, बारह मुकाबले मात्र सात विकेट मिली है। रबाडा को भी दोस्तों केवल आठ विकेट मिली है, नोटजे को छह विकेट, महाराजा को दस विकेट और जेनसन को दो मुकाबले में दो विकेट। तो ये होगी दोस्तों साउथ अफ्रीका की हेड टू हेड रिकॉर्ड्स। अब इसके बाद डायरेक्ट बात कर लेते हैं यहाँ पर क्या रहेगी इंडिया के प्लेइंग इलेवन। तो दोस्तों इधर से कोई भी बदलाव देखने को नहीं मिलेगा, सेम रहेगी प्लेइंग इलेवन। तो मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट आप सभी का नहीं करूंगा। अर्शदीप सिंह पावर प्ले में दो ओवर बॉलिंग कराएंगे, फिर अक्षर पटेल दो ओवर बॉलिंग कराएंगे और बुमराह दो ओवर बॉलिंग कराएंगे, ये मैंने आपको बता दिया। और आखिरी ओवर में बुमराह और अर्शदीप सिंह ही आपको बॉलिंग कराते हुए दिखेंगे। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर इंडिया टीम की प्लेइंग इलेवन और यहाँ पर जो बॉलर्स बॉलिंग कराएंगे शुरुआती और आखिरी के मैच ओवर में। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं इंडिया टीम के सारे प्लेयर्स के रिसेंट फॉर्म के ऊपर। तो रोहित शर्मा पिछले मुकाबले में संतावन रन की पारी खेले, फिर उससे पहले बानवे रन की और स्टार्टिंग के मैचेस में बावन रन की भी पारी खेले थे। तो दोस्तों रिसेंट में देखा जाए तो यहाँ पर बीच में फ्लॉप इनका परफॉर्मेंस रहा है। तो दोस्तों रोहित शर्मा को इस मुकाबले में नब्बे परसेंट लोग लिए हैं, तो ग्रैंड लीग के लिए तो उतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे, तो स्मॉल लीग में ही आपको इनके ऊपर फोकस करना है। और ग्रैंड लीग में दोस्तों आपको विराट कोहली को कैप्टन और वाइस कैप्टन करना है, क्योंकि इंटरव्यू में रोहित शर्मा ने कहा था कि हो सके दोस्तों विराट कोहली फाइनल मैच में परफॉर्मेंस कर जाएं, भले ही पूरे सीजन में अच्छा परफॉर्मेंस ना किए हों, और कई ऐसे प्लेयर रहते हैं कि टीम उनके ऊपर भरोसा जताती है और आखिरी के मैचेस में वो परफॉर्मेंस कर जाते हैं, तो हो सके विराट कोहली खेल जाएं, क्योंकि आईपीएल में तो हाईएस्ट रन स्कोरर थे ही और पिछले मुकाबले में मात्र नौ रन पर आउट हो गए, फिर जीरो रन, और इस वर्ल्ड कप में दोस्तों 24 रन और 33 रन की ही इनकी पारी निकली है, बाकी सारे मुकाबले में फ्लॉप हुए हैं। ऋषभ पंत की बात करें तो ऋषभ पंत पिछले मुकाबले में मैंने बताया था इंग्लैंड के खिलाफ रिकॉर्ड कुछ खास नहीं था, चार रन ही बनाने पाए थे और साउथ अफ्रीका के खिलाफ भी इनका रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है। तो आप लोग टॉप ऑर्डर से रोहित शर्मा, विराट कोहली और सूर्य कुमार यादव को ले सकते हैं। ऋषभ पंत पर आपको उतना फोकस नहीं करना है, परफॉर्मेंस कर सकते हैं लेकिन चांसेस कम है दोस्तों। रिसेंट में अच्छा खासा परफॉर्मेंस तो किए हैं लेकिन पिछले दो मुकाबले से फ्लॉप हो गए हैं। सूर्य कुमार यादव बहुत अच्छे फॉर्म में है और इनका सबसे अच्छा हेड टू हेड रिकॉर्ड है, मैं अभी आपको अभी आगे बताऊंगा। यहाँ पर सैंतालीस रन बनाए थे पिछले मुकाबले में और उससे पहले इकतीस रन की पारी खेले थे, फिर दो शतक अर्धशतक भी लगाए हैं। शिवम दुबे की बात करें तो आपको क्या लगता है शिवम दुबे की जगह पर रिंकू सिंह को लेना चाहिए था या नहीं, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए। अभी तक इस वर्ल्ड कप में देखा जाए तो चौंतीस रन अट्ठाईस रन की दो मुकाबले में पारी खेले थे, शुरुआत में इकतीस रन की, पिछले मुकाबले में जीरो रन ही बनाए, फ्लॉप हो गए। हार्दिक पांड्या बहुत अच्छे फॉर्म में है तो इनको तो दोस्तों आपको लेकर चलना ही है। पिछले मुकाबले में तैंतीस रन, फिर सत्ताईस रन, पचास रन, एक विकेट और सेफ ऑप्शन रहेंगे। तो इस मुकाबले में हम लोग सेफ ऑप्शन पर ज्यादा फोकस नहीं करेंगे। अक्षर पटेल भी दोस्तों सेफ ऑप्शन रहेंगे क्योंकि पिछले मुकाबले में तीन विकेट लिए हैं और सारे दोस्तों वर्ल्ड कप में मुकाबले में इनको विकेट मिली है, केवल एक मैच छोड़कर। फिर रविंद्र जडेजा उतने अच्छे फॉर्म में नहीं रहे हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि इस मुकाबले में जडेजा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जडेजा को आपको मेगा ग्रैंड लीग में लेकर चलना है, भले ही पिछले मुकाबले में विकेट ना मिली हो। अब बॉलर्स की बात करें तो पिछले मुकाबले में अर्शदीप सिंह को विकेट नहीं मिली, आप लोग देख सकते हैं। इसी कारण दोस्तों अर्शदीप सिंह को मात्र चालीस परसेंट लोग लिए हैं, लेकिन इस मुकाबले में आप लोग अर्शदीप सिंह पर थोड़ा फोकस कर सकते हैं। कुलदीप यादव और जसप्रीत बुमराह पर तो पूरा दुनिया फोकस कर ही रही है, लेकिन ग्रैंड लीग में आपको उन सारे प्लेयर्स पर थोड़ा फोकस करना है जिनको कम लोग लिए हैं और वो पूरे वर्ल्ड कप अच्छा परफॉर्मेंस किए हैं, ऐसा नहीं है कि बहुत खराब फॉर्म में है। तो Arshdeep Singh mega grand league के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी जसप्रीत बुमराह और कुलदीप यादव तो सेफ ऑप्शन रहेंगे ही। तीन विकेट और दो विकेट लिए हैं दोस्तों पिछले मुकाबले में। अब दोस्तों डायरेक्ट बात कर लेते हैं, यहाँ पर जो प्लेयर बेंच पर बैठे हैं इनमें से कोई भी नहीं खेलेगा, कम उम्मीद है। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर हेड टू हेड रिकॉर्ड के ऊपर। तो इंडिया की तरफ से रोहित शर्मा का अट्ठाईस का एवरेज रहता है साउथ अफ्रीका के खिलाफ, विराट कोहली का पैंतीस का, ऋषभ पंत का मात्र पंद्रह रन का, इंग्लैंड के खिलाफ भी फ्लॉप थे और साउथ अफ्रीका के खिलाफ भी इनका कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है। सबसे बेहतरीन रिकॉर्ड है दोस्तों सूर्य कुमार यादव का अड़सठ रन का, और उधर से डेविड मिलर का, वो भी मैंने आपको बताया था। तो डेविड मिलर, सूर्य कुमार यादव दोनों मिडल ऑर्डर के बैट्समैन है, तो इन दोनों पर आपको फोकस करना है। हार्दिक पांड्या का छह विकेट मिला है दोस्तों, तैंतीस का एवरेज है। और इंडियन बॉलर्स का देखिएगा तो बहुत अच्छा रिकॉर्ड देखने को मिलेगा, कंपेयर कीजिएगा साउथ अफ्रीका के बॉलर्स से। तो अक्षर पटेल को तो उतनी मदद नहीं मिली है, ग्यारह मुकाबले में मात्र छह विकेट, लेकिन रविंद्र जडेजा को भी मदद नहीं मिली है, लेकिन कुलदीप यादव को मदद मिली है दो मुकाबले में छह विकेट और अर्शदीप सिंह को पांच मुकाबले में आठ विकेट, बुमराह को मात्र एक ही विकेट मिली है।
तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी पूरी डिटेल एनालिसिस। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं यहाँ पर क्या हमारी टीम कॉम्बिनेशन निकल कर आ रही है। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग चार टीम कॉम्बिनेशन देखने वाले हैं। तो सबसे पहले जो हमारी टीम रहेगी ये पूरी की पूरी दोस्तों बैलेंस टीम रहेगी। साउथ अफ्रीका की तरफ से मैंने पांच प्लेयर को लिया है और इंडिया की तरफ से यहाँ पर मैं छह प्लेयर को ले रहा हूँ। कैप्टन दोस्तों मैंने हार्दिक पांड्या को बनाया है, वाइस कैप्टन मार्करम को, और मार्करम की जगह पर आप लोग क्विंटन डिकॉक को भी कर सकते हैं। कैप्टन के बाद दोस्तों मैंने विकेट कीपर से केवल एक ही बैट्समैन लिया है, क्विंटन डिकॉक को। फिर इंडिया की तरफ से रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव और विराट कोहली को मैं यहाँ पर रख रहा हूँ ऋषभ पंत की जगह पर। चाहे तो आप लोग ऋषभ पंत को रखिए या फिर विराट कोहली को, लेकिन चांसेस हाई है इस मुकाबले में परफॉर्मेंस करने का। भले ही पूरे वर्ल्ड कप में ना किए हों, लेकिन इस मुकाबले में परफॉर्मेंस करके साबित कर सकते हैं कि दुनिया के बड़े खिलाड़ी तो हैं ही। बाकी दोस्तों डेविड मिलर को मैंने लिया है हेड टू हेड रिकॉर्ड के बेसिस पर। दो ऑलराउंडर तो हमारे रहेंगे ही। बॉलिंग से मैंने बुमराह पर फोकस किया है, फिर कुलदीप यादव पर, फिर दोस्तों तबरेज शम्सी और रबाडा। रबाडा और शम्सी को दोस्तों रिसेंट के सारे मुकाबले में विकेट मिली है, लेकिन फिर भी बहुत ही कम लोग लिए हैं। शम्सी के खास करके ग्यारह विकेट मिली है। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी पहली टीम, जो कि दोस्तों पूरी बैलेंस टीम रहे। यहाँ पर मैं ये नहीं सोच रहा हूँ कि इंडिया वन साइडेड जीतेगी या फिर साउथ अफ्रीका वन साइडेड जीतेगी। ये टीम दोस्तों तभी परफॉर्मेंस करेगी अगर कांटे की टक्कर होती है तब, और बॉलर्स को मदद मिलती है। और दोस्तों यहाँ पर इसी हिसाब से मैंने टीम बनाई है। अब दूसरी टीम की बात करें तो ये दोस्तों हमारी पूरी दोस्तों ये जो टीम बनाई मैंने बनाई है ये पूरी की पूरी दोस्तों बॉलर्स को सपोर्ट करते हुए मैंने बनाई है, क्योंकि यहाँ पर इस वर्ल्ड कप में हर मुकाबले में बॉलर्स को ज़्यादा मदद मिली है। और इंडिया की तरफ से दोस्तों अर्शदीप सिंह और बुमराह को अभी तक हाईएस्ट विकेट मिली ही है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं सोच रहा हूँ कि बॉलर्स अगर विकेट लेते हैं तो जाहिर सी बात है दोनों टीम्स के टॉप ऑर्डर आउट हो जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने कैप्टन किया है अर्शदीप सिंह को, वाइस कैप्टन मार्को जेंसन को, क्योंकि दोनों टीम्स की तरफ से मात्र एक ओपनर विराट कोहली और क्विंटन डिकॉक को ही मैंने लिया है। तो जाहिर सी बात है अगर इन दोनों को मैं कैप्टन वाइस कैप्टन कर रहा हूँ तो पावर प्ले में तो बॉलिंग कराएंगे, तो हो सके पावर प्ले में विकेट लेंगे। तो यहाँ पर मैं ये सोच रहा हूँ कि अर्शदीप सिंह दोस्तों यहाँ पर रिजा हेंड्रिक्स का विकेट लेंगे, बाकी ट्रिस्टन स्टब्स और क्लासेन का, और मार्को जेंसन यहाँ पर दोस्तों रोहित शर्मा का विकेट लेंगे। तो उसी हिसाब से मैंने बनाई है। बाकी दोस्तों मैंने यहाँ पर मिडिल ऑर्डर से सूर्य कुमार यादव और ऋषभ पंत को रखा है, फिर अक्षर पटेल, हार्दिक पांड्या, मार्करम जो कि मिडिल ऑर्डर में आएंगे सारे बैटिंग करने, और बॉलिंग से सेक्शन से कुलदीप यादव और नोटजे को। तो यहाँ पर टोटल दोस्तों मैंने यहाँ पर इंग्लैंड की इंडिया की तरफ से सात प्लेयर रखा है और साउथ अफ्रीका की तरफ से चार प्लेयर। और ये जो पूरी टीम है यहाँ पर केवल एक प्लेयर छोड़ दिया जाए विराट कोहली को, तो बाकी सारे प्लेयर्स दोस्तों वही आपको देखने को मिलेंगे जो कि इस वर्ल्ड कप में अच्छा परफॉर्मेंस किए हैं। और यहाँ पर मैंने रोहित शर्मा की जगह पर विराट कोहली को रखा है, क्योंकि इनका चांसेस बहुत ज़्यादा हाई है इस मुकाबले में परफॉर्मेंस करने का। अब जो हमारी तीसरी टीम है दोस्तों ये पूरी की पूरी इंडिया को सपोर्ट करते हुए है।
कैप्टन दोस्तों हमारे यहाँ पर दोस्तों रहेंगे तीसरी टीम में रोहित शर्मा और वाइस कप्तान दोस्तों जो रहेंगे जसप्रीत बुमराह। इंडिया की तरफ से मैंने सात प्लेयर को यहाँ पर लिया है। यहाँ पर मैं कुलदीप यादव, अर्शदीप सिंह और हार्दिक पांड्या ऑलराउंडर मिलाकर चार बॉलर को ले रहा हूँ और टॉप ऑर्डर से ऋषभ पंत, कोहली, शर्मा और यहाँ पर हार्दिक पांड्या को। तो टॉप ऑर्डर से भी मैंने चार प्लेयर को लिया है, ऑलराउंडर विकेट कीपर मिलाकर इधर से भी चार बॉलर को। तो जाहिर सी बात है अगर इंडिया के सारे प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे तो साउथ अफ्रीका की टीम फ्लॉप हो जाएगी। तो टॉप ऑर्डर से केवल एक ओपनर रीजा हेंड्रिक्स को मैंने लिया है, मिडल ऑर्डर से डेविड मिलर, मार्करम और एक बॉलर रबाडा को। तो अगर इंडिया टीम वन साइडेड जीती है तो ये टीम आप लोग के लिए बेहतरीन रहेगी और यहाँ पर आप लोग वाइस कैप्टन विराट कोहली को भी कर सकते हैं, कप्तान भी। अब इसके बाद चौथी टीम की बात करें तो ये दोस्तों बिल्कुल अपोजिट टीम है। अगर साउथ अफ्रीका बाजी मारती है तो क्विंटन डिकॉक को मैंने कैप्टन किया है, वाइस कप्तान एनरिक नॉर्टजे को। इधर से दोस्तों मैं महाराजा, मार्को जेंसन और मार्करम को लिया हूँ, रीजा हेंड्रिक्स और क्विंटन डिकॉक को। तो टॉप के मैंने तीनों यहाँ पर बल्लेबाज को लिया है दोस्तों साउथ अफ्रीका की तरफ से, और बॉलर में मैंने मार्को जेंसन, नॉर्टजे और महाराजा को लिया है। इंडिया की तरफ से कोई भी ओपनर मैंने नहीं लिया है, रोहित शर्मा को और ना ही विराट कोहली को, ऋषभ पंत और सूर्य कुमार यादव को मैं रख रहा हूँ। मिडिल ऑर्डर से जडेजा और हार्दिक पांड्या और एक बॉलर बुमराह जो कि आखिरी ओवर में बॉलिंग कराएंगे। तो बिल्कुल सेम कॉम्बिनेशन है पिछली टीम की तरह पूरी की पूरी ये दोस्तों साउथ अफ्रीका को सपोर्ट करते हुए रहेगी। तो इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। अब मिलते हैं दोस्तों, अगर इंडिया जीतेगी तो शानदार गिव तो होगा ही, और आप लोग सपोर्ट करते हैं तो लाइक जरूर करिएगा। धन्यवाद दोस्तों।